हलो, गुद बर्नि, कैसे हैं आप सब लोगा, यूप आप लोग अच्छे होंगे तो आज देखिए सुभी सुभी आज हम लोगों का जो है प्लान बन गया मेरे हजबन ने कहा कि उनकी एक ट्रेंड थे, वो लोग भूमने जा रहे थे तो कहें चलिए आप लोग भी अपनी फैमिली ले करके चलिए तो बस ये आए हम लोगोंने अचानक से प्लान बन गया खूमने का तो आज हम लोग खूमने कहा जा रहे हैं ये हमारे ही बांदा कर्वी बांदा के छेतर में पड़ता है जो है एक एतिहाशिक इला जो कालिंजर के नाम से प्रशिद है तो बस हम लोग आज बही जा रहे थे और ये हमारे कर्वी से लगवग साथ किलो मेटर पड़ता है तो मैंने सुचा चलिए हम तो चलते हैं आप लोगों को भी दिखा देते हैं तो ये में रास्ते का वीव क्लिप ले करके आप लोग को दिखा रही थे देखे कितना सुंदर है ये पहाड़ी इलाका है और काफी जंगल है उची उची पहाड़िया है आज सच में इतना सुंदर लग रहा था मैंने सुदर चलिया आप लोगों को भी अपने साथ में ले चलती हूँ तो देखे कितना सुंदर पहाड़ दिख रहा था और इतना हरा वरा हरियाली सच मुझ ऐसे लग रहा था कि जैसे हम लोग जन्नत जा रहा है देखे खेतों में पानी भरा हुआ है और आज इतनी जादा वारिस हुई थी और मौसम इतना ठंडा हो गया था कि क्या बताए देखे कितनी सुंदर संदर पहाड़ियां बहुत उची-उची पहाड़ियां और ऐसे लग रहा था जैसे बादल उसके उपर गिरा हुआ है इक्दम से और सचमुच बादल इक्दम गिरा हुआ था पहाड़ के उपर तो यहां बहुत ही कहते बहुत ही भीहड जंगल इलाखा है जो है पढ़ता है कालिंजर में और यह कहते हाशिक फोट किला है जो है यहां पर पहले चंदेल राजा मतलब लोगों की मानता बताते हैं कि चंदेल राजा यहां पे था यहां पे सेरसा सूरी जो है राजा थे जो उनकी मतलब रृत्ते हो गई थी तो यह देखे कितना सुंदर वियू है इतना पहाड के ऊपर बिल्कुल पादल बिल्कुल जैसे लगता है जैसे हाथ में कुछ जादा डर लग रहा था तो चलिए आप लोगों को भी आगे फिर यह मैं हम लोग उपर पहुंच गया थे मैंने थोड़ा सा वहां का क्लिप बनाया था तो यह देख लीजे बिल्कुल कोहरा और बदली चाया हुआ है देखे यह